Hello everyone, welcome back to ssc mathon. लाखों में एक टेस्ट सीरीज के math test नंबर 24 है ये। RRB group D 11/10/2018 Shift 1 का क्वेश्चन है ये। चलिए देख लेते हैं क्या दिया हुआ है। 10 years ago, a mother's age was 3 times the age of her son. 10 years later, mother's age will be twice the age of her daughter. What is the ratio of their present ages? अब सर यहाँ पे पहले सन दिया हुआ था और फिर डॉटर दिया हुआ है, तो कुछ तो गलत होगा। हाँ सर गलत है। क्या गलत है सर? यहाँ पे डॉटर नहीं होगा, ये सन ही होगा। ठीक है सर, चलिए देख लेते हैं कैसे करते हैं। तो एक काम करते हैं हम लोग, ये मदर है, ये सन है, ठीक है। 10 साल पहले, तो यहाँ पे अग-, अगर ये ओरिजिनल रेशियो है 10 साल पहले माइनस 10 ईयर में इन दोनों का एज का रेशियो क्या था sir? Three is to one. Sir 3 times mother's age to her son, ठीक है। अब 3 टाइम्स के बाद मतलब 10 साल के बाद आफ्टर 10 ईयर मतलब प्लस 10, ठीक है। तो ये करंट एज था, तो प्लस 10 ईयर्स के बाद उनका एज का रेशियो कितना हुआ सर? टू इज टू वन हो गया, ठीक है, कोई दिक्कत है। अब देखो सर एक चीज़, इन दोनों का गैप कितना है सर? 2, इन दोनों का गैप कितना है? 1, तो ये रेशियो को 2 से गुना करते हैं, ये रेशियो को 1 से गुना करते हैं, ठीक है। तो हमें क्या मिल जाएगा सर? फोर इज टू टू, ये रेशियो मिल जा रहा है। अब 3 से हुआ 4, 1 से हुआ 2, एक ही रेशियो इंक्रीज हुआ है दोनों में। देखिए 3 से 4 हुआ है मतलब एक रेशियो इंक्रीज हुआ है, 1 से 2 हुआ है मतलब एक रेशियो इंक्रीज हुआ है। कितने साल के लिए? यहाँ पे 10 साल, यहाँ पे 10 साल, 20 साल के लिए, तो एक रेशियो बराबर 20 साल। अब किसके, what is the ratio of the present ages, तो प्रेजेंट एजेस को निकालना है। तो सर हम लोग पहले, उम, 10 साल पहले का एज निकाल लेते हैं। तो मॉम का एज क्या था सर? तीस, तीस दूना 60 साल, और सन का एज क्या था सर? 20 साल। ये कितने साल के था? जब 10 साल पहले का, ये 10 साल पहले। अब इसके बाद मतलब 10 साल के बाद क्या हो जाएगा सर? प्रेजेंट एज आ जाएगा। तो प्रेजेंट एज क्या हो जाएगा सर? 50, नहीं सर इंक्रीज होगा हमेशा सर, सत्तर इज टू इधर कितना हो रहा है 30, इन दोनों का रेशियो तो seven is to three is the correct answer, option number 1। Okay sir, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। इस जो math test जो हम लोग कर रहे हैं अभी, ये करने का तरीका मैंने पहले भी बता चुका हूँ आपको। आप क्वेश्चन आ रहा है, एक क्वेश्चन को पॉज करो, आप सॉल्व करो, आपका कितना आंसर आ रहा है और मैं यहाँ पे किस प्रोसेस से करवा रहा हूँ और कितना आंसर आ रहा है एक बार चेक करो। अगर आपका प्रोसेस अच्छा है तो उसी को पिक करना, अगर आपको लगे कि मेरा प्रोसेस आपको अच्छा लग रहा है तो उसको पिक कर लेना, ठीक है सर। चलिए देख लेते हैं क्या दिया हुआ है। A company CEO discussed with CFO on fund disbursement, मतलब फंड को जितना फैलाया जा रहा है। This year the fund has increased by one third of the last year for the product development. Last year 20 lakh was dis- disbursed for various activities including product development, which is 30% of other activities. How much money has CFO allocate for product development this year? अब देखो सर, एक चीज समझने की कोशिश करो कि पहले कितना था सर, दो बीस लाख था, अब कितना, तब 20 लाख में से तब कितना sir, 30% of the other activities, तो 30% था। अभी कितना हो गया सर, अभी वन थर्ड इंक्रीज हुआ इस साल, मतलब 30% का वन थर्ड अगर निकाले तो कितना हो जा रहा है सर, 10% यहाँ पे। तो टोटल कितना परसेंट हुआ सर, 30% तब था, अब 10% इंक्रीज हुआ, मतलब 40% हो गया इस साल। अब 20 लाख के 20 लाख के 40% हम लोग अगर निकाल ले तो क्या हो जाएगा, तो हमें मिल जाएगा जो आंसर हमें चाहिए। तो निकाल लेते तो ये दो जीरो, ये दो जीरो, तो एक दो तीन चार और एक पाँच, पाँच जीरो, और इधर हो रहा चार दूना आठ। तो इतना रुपए हम लोग किसके लिए इन्वेस्ट कर रहे थे, डिसबर्स कर रहे थे, the allocate the product development this year. तो कितना है सर, एक दो तीन चार पाँच, मतलब 8 lakh. Option number 4 is the correct answer. ठीक है सर, यहाँ पे खाली क्वेश्चन लेंदी था और कुछ नहीं था, ये पढ़ने में ही आपको जितना टाइम लगता वही क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हो जाता। Medha in incurs a loss of rupees 60 on selling her bag at rupees 300. In order to get a profit of 15%, what should have been the selling price of the bag? अब देखो 60 रुपए का लॉस होता है 300 में बेचने पर, तो ओरिजिनल सीपी कितना, कितना है सर, 360। अब इसके ऊपर 15% प्रॉफिट लेना है, मतलब 115/100 करेंगे तो हो जाएगा काम खत्म। तो जीरो जीरो हटाता है तो पाँच दूना दस, तो पाँच दूना दस, पाँच तिया पंद्रह, तो दो से कितना होता है, दो एकम दो, दो आठ सोलह, तो 18 से 23 को गुना करेंगे। सर मुझे 18 का टेबल नहीं याद है। अब एक चीज़ देखो, मतलब अगर उस मोमेंट पे आप, अगर आपको लग रहा है कि 18 तिया आपको नहीं आता है, तब भी आप ये गुना कर सकते हो। कैसे, 18 को हम लोग कर लेते हैं बीस माइनस दो, ठीक है सर, इंटू तेईस, तो 23 के साथ 20 गुना करेंगे तो कितना सर, छियालीस, फोर सिक्सटी माइनस तेईस दूना छियालीस, तो यहाँ से 46 हटाओ तो सर ये भी नहीं हो-, आता है, तो सर एक काम करो 50 हटा दो तो 410 होगा, लेकिन ज़्यादा कितना हटा दिए, 4 हटा दिए, तो 410 और 4 414, option number 4 is the correct answer. ठीक है सर, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। ये एक अच्छा सवाल दिया हुआ था Trigonometry का। हमें क्या दिया हुआ है, tan theta बराबर A by B, value of K का वैल्यू निकालना है कब, कहाँ से, ये एक्सप्रेशन से। हम लोग एक काम करते हैं, इस इक्वेशन से ऊपर नीचे कॉस थीटा कॉमन ले लेते हैं, क्या हो जाएगा sir, A tan theta minus B upon A sine theta plus B.
ऊपर कॉस थीटा जो कॉमन जा रहा था, नीचे कॉस थीटा जो कॉमन जा रहा था, वो क्या हो जाएगा सर, कट जाएगा। तो कट के क्या निकलेगा सर, ये वैल्यू रह जाएगा कि A sine theta A tan theta minus B upon A tan theta, A tan theta हो जाएगा ये A tan theta plus B. क्यों सर, हमने कॉस थीटा कॉमन ले लिया ऊपर नीचे से, बराबर क्या सर, बराबर नहीं लिखते, पहले इधर का ही कर लेते हैं। तो क्या हो जाएगा, ए इंटू टेन थीटा का वैल्यू बिठा देते तो A upon B minus B by A into A upon B minus plus B. तो यहाँ से कितना आ जा रहा है sir, A square minus B square upon A square plus B square. ये बराबर हमें क्या दिया हुआ है, हमें ये इक्वेशन दिया हुआ है A square minus B square upon A square plus B square whole to the power K. तो देख के ही पता चल जा रहा है आपको के का वैल्यू कितना आ जा रहा है सर, सर के का वैल्यू वन आ जा रहा है। क्या आपको कोई दिक्कत हो रहा है या फिर कोई गलत मिल रहा है? नहीं सर, तो के का वैल्यू वन है। यहाँ पे कहाँ पे आंसर है सर, कहीं पे भी आंसर नहीं है। ये क्वेश्चन गलत आया था, इसके बाद जो आंसर शीट आया था वो मेरे पास अवेलेबल नहीं था, नहीं तो उसी क्वेश्चन शीट जो आया था वो मेरे पास अवेलेबल नहीं था, नहीं तो उसी से आपको करवाते। के का वैल्यू वन था, ठीक है सर, वन होना चाहिए। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। Rupees 1080 invested for 3 months and the interest was rupees 27. What was the simple annual rate of interest? Annual rate of interest हमें निकालना है, ठीक है सर। हम लोग क्या करते हैं सर, कितना महीने के लिए सर, तीन महीने के लिए दिया हुआ है, कितना कितना रुपए, सत्ताईस रुपए। तो सर इंटरेस्ट बराबर क्या होता है sir, P R T upon hundred, ठीक है। तो आई क्या है सर, इंटरेस्ट सत्ताईस रुपए, कितना प्रिंसिपल के ऊपर, वन जीरो एट जीरो के ऊपर, कितना प्रतिशत सर, वही तो निकालना है। आर टी कितना है सर, तीन अपन बारह, साल के लिए निकालना है। टी क्या होता है, ईयर में तीन महीने के लिए दिया हुआ था, तो उसको तीन से बारह से डिवाइड कर लिया, डिवाइडेड बाई कितना सौ, तो जी ये कट दिए, जीरो जीरो कट दिए, तो ऊपर इधर कितना हो रहा है सर, तीन चौके बारह, चार से कितना हो रहा है, चार दो आठ नौ दस, चार सत्ता अट्ठाईस, तो सत्ताईस सत्ताईस इधर कट जा रहा है। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट आर बराबर टेन आ जा रहा है, देखो टेन प्रतिशत, तो टेन प्रतिशत का annual rate of interest option number one, ठीक है सर। ये जो क्रॉस अप करोगे, ठीक है, एक काम करना, फ्रेश से करना या फिर फ्रेश तरीके से करना, ऐसे हैपाजर्डली मत कर लेना, क्योंकि क्या होता है कभी-कभी ना यहाँ पे आप तीन लिख दोगे, चार लिख दोगे, वो मिस हो जाता है जब आंसर निकालोगे, तो इसीलिए कोशिश करना थोड़ा सा फ्रेश करना। यहाँ पे तो मैं आपको समझा रहा हूँ, इसी कारण से आपको आसानी से दिख रहा है, लेकिन कॉपी में आप क्या करना, फ्रेश करके करना। हमें क्या स्कोर करना है, कितना सर, 25 आउट ऑफ 25 मैथ्स में स्कोर करना है। मैंने यहाँ पे रीजनिंग का भी क्वेश्चन पिक कर लिया, लगभग लगभग आपके लिए 28 क्वेश्चन के आसपास यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है, इस साइड में। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। On the basis of the graph below, which retailer sells each of the three things at less than rupees 10 lakh, rupees 10 sorry.
यहाँ पे नहीं दिया हुआ है लाख। तो X axis indicates the cost of rupees and Y axis indicates retailers, ठीक है, ये रिटेलर्स को डिनोट करता है। तो 10 से छोटे में तीनों को ही बेचा गया। देखो सर एक ही चीज़, एक ही वाला दुकान है, यहाँ पे देखो रिटेलर, यही रिटेलर है जो रिटेलर 1 जो सबको 10 के नीचे ही है आपके ग्राफ, ठीक है। यहाँ पे देखो 8 में है, यहाँ पे देखो 9 में है, यहाँ पे देखो 10 में है, तो 10 से नीचे लेस देन 3, तीनों ही समान लेस देन 3 में बेचा गया। तो retailer 1 is the correct answer हो जाएगा आपका। कोई दिक्कत है इसमें? ओके, ऑप्शन नंबर 1। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। If 7580 minus x equals to 3440 then find the value of x। पता नहीं क्वेश्चन जब करता है क्या दिमाग में लेके, कभी-कभी क्वेश्चन देता है बहुत बहुत बेहतरीन से सवाल, और कभी-कभी ऐसे क्वेश्चन दे देते हैं। तो यहाँ से निकालने के लिए कितना आ जाएगा सर, यहाँ से x को निकाले तो कितना आ जा रहा है सर 7580, अब माइनस 3440 हम लोग निकाले तो, तो इतना कितना हो रहा है सर 401, इधर हो रहा है 347, तो 4140 is the correct answer, option number 1, ठीक है। ये क्वेश्चन आपको देता है ताकि आपको टाइम ना लगे, बाकी क्वेश्चनों के लिए आपके लिए टाइम बचा रहे। ऐसे क्वेश्चन को कभी मत छोड़ना, देख के मत ये सोचना कि नहीं इससे तो कुछ गलत हो रहा है, इतना आसान सवाल कैसे दे देगा। आरआरबी आपको चेक करता है कि आप आसान सवाल, टफ सवाल, टफ सवाल देख देख के आसान सवाल में आप जाके फंस जाओगे कि नहीं, वही चेक कर लेता है, ठीक है। आपका सेंस ऑफ माइंड चेक कर लेता है उस टाइम के लिए। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। A sum of rupees 110 is in the form of rupees 2, rupees 1 and 50 paisa in the ratio of 1:2:3. How many coins of 50 paisa are there in it? ठीक है सर, अब देखो एक चीज़, या तो आप एक पकड़ लो या तो आप रेशियो का दूसरा तरीका सोचो। देखो 2 रुपए का कॉइन है, 1 रुपए का कॉइन है, 50 पैसा मतलब हाफ रुपए का कॉइन है, ठीक है। रेशियो क्या है सर, 1:2:3 है, तो मनी वैल्यू कितना हो जाएगा, इन दोनों को गुना करते हैं two is to two is to three point two, तो इसको गुना कर देते तो फोर इज टू दो दो चार इज टू तीन, तो ये मनी वैल्यू है, तो चार चार आठ नौ दस ग्यारह, तो ग्यारह बराबर ग्यारह रेशियो का वैल्यू बराबर एक सौ दस रुपये, एक रेशियो का वैल्यू बराबर दस रुपये, ठीक है सर। अब देखो दस रुपये मतलब कौन सा वाला मनी वैल्यू सर, दस रुपये मतलब एक रेशियो का वैल्यू। अब तीन रेशियो का वैल्यू कितना हो रहा है, तीस रुपये। कितना पचास पैसे मिलके, ये पचास पैसा था, कितना पचास पैसे मिलके आपको तीस रुपये देगा सर, साठ पचास पैसा हो जाएगा तो आपका तीस रुपये दे देगा। वही तो क्वेश्चन था, how many coins of fifty paise are there in it, option number two is the correct answer. आप एक्स पकड़ के करना या फिर किसी और तरीके से करना, मुझे बताना। इससे जल्दी आपको प्रोसीड्योर आता है कि नहीं है, अगर आ रहा है तो मुझे बता देना, मैं नेक्स्ट क्वेश्चन में वही प्रोसेस आपके लिए अप्लाई कर लूँगा। ओके सर, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। The difference between a fraction and its reverse is nine upon eleven.
What is the difference between the cube and fraction and its reverse, cube of the fraction and its reverse. तो हम लोग फ्रैक्शन पकड़ लेते ए, ठीक है, ए, ए क्यूब पकड़ा sir, a equals to x upon y ऐसा कुछ होगा, ठीक है, हम लोग सोच लेते हैं। तो ए माइनस हमें क्या दिया हुआ, a minus one by a upon nine by eleven. तो हमें क्या निकालना है, a cube minus one by a cube बराबर क्या हो जाएगा sir, a cube minus one by a cube क्या होता है sir, a minus one by a का whole cube plus three a into one by a into a minus one by a. क्या ये आपको दिक्कत दे रहा है? नहीं सर। तो चलिए देख लेते हैं क्या होगा सर। यहाँ से क्या हो जा रहा है, a minus one by a बराबर कितना, नाइन बाई इलेवन, तो नाइन अपॉन इलेवन इसका whole cube plus three into nine upon eleven. तो नाइन अपॉन इलेवन हम लोग कॉमन ले लेंगे तो क्या हो जाएगा, नाइन अपॉन इलेवन कॉमन ले लेंगे तो eleven eighty one upon one twenty one plus three. तो यहाँ से क्या आ जा रहा है sir, nine upon eleven into इधर आ रहा है आपका वन ट्वेंटी वन थ्री ज़ा three six three plus eighty one, three six three plus eighty one, तो तीन एकम चार, आठ छः चौदह, इधर हो रहा है चार, तो four four four, four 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 upon one twenty one. तो क्या ये फोर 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 यहाँ से कटता है? नहीं कटता है। तो four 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 into nine करेंगे तो कितना आ जाएगा सर, नौ चार छत्तीस छः कैरी फॉरवर्ड थ्री, नौ चार छत्तीस सैंतीस, छत्तीस तीन उनतालीस नौ कैरी फॉरवर्ड थ्री, नौ चार छत्तीस तीन उनतालीस three nine nine six upon eleven into one two two one क्या हो जाएगा सर, वन थ्री थ्री वन। तो कौन सा वाला option, option number four is the correct answer. भूल के भी इस क्वेश्चन को ऐसा मत पकड़ना ए के जगह पे एक्स अपॉन वाई पकड़ो सर, यही ये लोग यही चाहते हैं, एग्जामिनर यही चाहते हैं कि आप एक्स अपॉन वाई पकड़ो और इक्वेशन ऐसी लेंदी हो जाए कि आपको सॉल्व करने में दिक्कत हो जाए, दिमाग, दिमाग के नसें वहाँ फट जाए। ठीक है सर, मजाक कर रहा हूँ, आपको जैसे लगे जो वैल्यू लगे आप पकड़ो, इजीली सॉल्व करो, मैथ में टेंशन नहीं लेने का। जितना सारा सेट हो रहा है आपका उतना प्रैक्टिस करते जाओ, आपको twenty out of twenty five, twenty five out of twenty five कोई नहीं रोक सकता। ठीक है सर, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। In a group of 100 students, each student studies eight, eight subjects and each subject is studied by 10 students. What is the number of subjects? अब देखो सर, 100 स्टूडेंट्स 8 सब्जेक्ट करके रीड करेगा तो इतना सारा सब्जेक्ट हो जाएगा, लेकिन एक एक स्टूडेंट क्या करता है, आ, each subject of studies by 10 student, मतलब एक सब्जेक्ट 10 स्टूडेंट के द्वारा पढ़ा जाता है, तो ज़्यादा कितना काउंट हो जा रहा है, तो डिवाइड 10 कर लेते हैं, तो इसको हटाएंगे तो कितना हो जाएगा सर, 80 सब्जेक्ट हो जाएगा। Definitely what is the number of subject sir, definitely 80 subject हो जाएगा। Option number 4 is the correct answer. क्या समझ में नहीं आया? देखो सर, टोटल अगर स्टूडेंट एक काम करता है, ईच स्टूडेंट स्टडीज 8 सब्जेक्ट, अगर 8 सब्जेक्ट पढ़ रहा है तो 100 स्टूडेंट कितना पढ़ेगा सर, 800 सब्जेक्ट हो जा रहा है। लेकिन एक एक सब्जेक्ट 10 स्टूडेंट पढ़ रहा है, मतलब दसों को अगर डिवाइड कर दे तो नंबर ऑफ स्टूडेंट हमें मिल जाएगा, तो definitely 80 students number of subjects मिल जा रहा है, कितना, 80 सब्जेक्ट्स। ओके सर, अगर कोई क्वेश्चन हमें यहाँ पे सेट के द्वारा मिस हो जा रहा है तो आप चिंता मत करना, ग्रुप डी का जो सिंगल सिंगल क्वेश्चन वाला जो प्लेलिस्ट है उसमें आपको वो क्वेश्चन मिल जाएगा, ज़रूर मिलेगा। ठीक है, एक क्वेश्चन यहाँ पे शायद छूट चुका है, देख लेंगे हम बाद में, अगर मिल सकता है तो अगर करवा सकते हैं तो लास्ट में जाके करवा देंगे आपको। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। What is the HCF of 156, 312 and 195? Sir एक चीज़ सोचो कि यहाँ पे पाँच छः ग्यारह एकम बारह, तीन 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 छः, पाँच नौ पाँच चौदह एकम पंद्रह, तीन से तो डिवाइड होता है सब, हाँ हो गया। तो तेरह से क्या हो जाएगा सर, देख लेते हैं, एक बार करते हैं सर, छोटा छोटा दो जो दो है उन दोनों का एचसीएफ निकाल लेते हैं। तो 156 एंड 195 का एचसीएफ क्या हो जाएगा, एकम 156, तो छः नौ पंद्रह और पाँच एकम छः आ रहा है तीन उनतालीस, तो 156। देखो सर पहले ही एट सेवेंटी एट कट गया, ठीक है। तो तीन से तीन पाँच पंद्रह नहीं होगा, तीन चार बारह, चार से देखते नौ चार छत्तीस, छः कैरी फॉरवर्ड तीन, चार तीन बारह, तीन पंद्रह, तो आ गया थर्टी नाइन। थर्टी नाइन से क्या वन थ्री वन टू को डिवाइड कर सकते हैं सर, थ्री वन टू को थर्टी नाइन तीन से तीन नौ से नौ, नौ से देखो नौ से डिवाइड हो रहा है, नौ दो अठारह, नौ तीन सत्ताईस, नौ चार छत्तीस, नौ पाँच नौ कितना हो रहा है, नौ आठ बहत्तर, तो आठ से देख लेते हैं, बहत्तर कैरी फॉरवर्ड सात, आठ तीन चौबीस, सात कितना होता है सर, सात चार ग्यारह इकतीस, सर हो जा रहा है डिवाइड। तो sir thirty nine is the HCF option number two, ठीक है। ये कैसे समझना है कि सर एक चीज़ देखो, पहले दो छोटे छोटे जो डेटा है उन दोनों का एचसीएफ अगर निकाल लोगे तो जो आ जाएगा सर वही आपके लिए बड़ा वाला जो नंबर उसको डिवाइड करने में आसानी दे देगा, ठीक है सर। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। Having the sides of a cuboid will result its volume becoming dash time less. अब सर ये चीज़ क्या बोला गया कि एक साइड का अगर क्यूब का साइड का ए बटा टू कर दिया जाए, मतलब अगर क्यूब का साइड ए है तो उसका आधा कर दिया जाए तो उसका वॉल्यूम कितना हो जाएगा सर, वन बटा एट टाइम्स हो जाएगा, ठीक है। तो ये तो मालूम ही है। तो वॉल्यूम कितना हो रहा है, ए क्यूब अपन एट, तो पहले वॉल्यूम कितना था, ए था, तो उसका वन बाई एट टाइम्स हो जाता है। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। If the number x339 is divisible by 11 then the what is the value of x? क्या हो जाएगा sir, x plus three minus three minus nine अब इक्वल्स टू जीरो हो जाएगा या फिर इलेवन हो जाएगा। सर हम लोग जीरो पकड़ लेते हैं तो यहाँ से कितना आ रहा है, तो x minus nine upon zero, तो x का वैल्यू कितना आ जाएगा सर, नाइन आ जाएगा। यहाँ पे कहीं पे नहीं दिया हुआ है तो ये डेटा थोड़ा सा गलत था। यहाँ पे क्या हो जाना चाहिए था सर, एक्स थ्री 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 नाइन होना था अगर क्वेश्चन के अकॉर्डिंग चले तो, लेकिन हम लोग पकड़ लेते यही है। अब क्या किया मैंने सर, एक को छोड़ के एक को जोड़ा, एक को छोड़ के एक को जोड़ा, तो जोड़ने से हमें जो वैल्यू मिल गया तो वो उसका डिफरेंस ले लेंगे, तो वो क्या हो जाएगा जीरो और इलेवन का मल्टीपल। क्यों? क्योंकि डिविजिबिलिटी ऑफ इलेवन का थ्योरम यही कहता है कि sum of the digit of the odd place minus sum of the digits of the even places equals to eleven और मल्टीपल ऑफ जीरो और मल्टीपल ऑफ इलेवन होना चाहिए, तो वही तो कर दिए, ठीक है सर। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है।
Ten men can paint a wall in eight days. If the painting works is to be finished in four days, then how many more men will be needed? More, more, more. ये टर्म मिस मत करना भाई मेरे। एक काम करो, ये क्वेश्चन एक बार ध्यान से पढ़ लो कि मोर है कि दिया दिया हुआ है कि नहीं, या फिर how many main पूछा गया है, ठीक है। मोर का मतलब होगा कितना ज़्यादा लगेगा, ठीक है। दस मेन मिलके आठ डेज में कितना काम करता है sir, ten into eight man days काम करता है, इक्वल्स टू फोर डेज में हम लोग मेन पकड़ लेते हैं, एम मेन काम करेगा तो चार दूना आठ, तो दस दो बीस मेन, टोटल बीस मेन लगेगा। देखो सर यहाँ पे बीस भी ऑप्शन है, लेकिन ये आंसर नहीं होगा। कितना ज़्यादा मेन लग रहा है, माइनस टेन, मतलब दस men. Option number two is the correct answer. गलती से भी इस क्वेश्चन को गलत मत करना मेरे भाई, ध्यान से पढ़ लेना एक बार कि कौन सा आंसर मांगा है आपको, ठीक है सर। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। If the zero of a polynomial 2x cube minus x square minus 2x plus 1 with three roots are respectively a, b and c, then find the value of ab plus bc plus ca. अब sir 2x cube, 2x cube minus x square minus x square minus two x plus one equals to zero, इसका एक वैनिशिंग फैक्टर होता है। वैनिशिंग फैक्टर माने क्या हो जाएगा सर, इसका मीनिंग क्या है सर, क्या करना चाहिए सर? वैनिशिंग फैक्टर मतलब x का क्या वैल्यू हो जाएगा जिसके कारण से टोटल जो एक्सप्रेशन है ये जीरो आ जाएगा। तो x का वैल्यू वन बिठा के देखते हैं तो कितना आ रहा है, two minus two, two minus one minus इधर कितना हो रहा है सर, टू प्लस वन, तो वन वन कट गया, टू टू कट गया, जीरो आ गया। तो x बराबर अगर वन आ रहा है मतलब x minus one इसका एक फैक्टर है। ये एक नॉर्मल वैनिशिंग प्रोसेस कहा जाता है। जैसे हम लोग इक्वेशन ऑफ क्या करते हैं, पॉलिनोमियल को हम लोग मिडिल टर्म फ्रैक्टर फ्रैक्शन करते हैं, इसी तरीके से ये एक वैनिशिंग मेथड एक होता है, एक नॉर्मल प्रोसीड्योर होता है, ठीक है। तो एक्स फैक्टर आ रहा है एक्स माइनस वन, एक फैक्टर है, तीन फैक्टर हो जाएगा, x minus one, x minus one करके तीन फैक्टर लिख दिया, ठीक है। अब देखो इसको फिलअप करना है, क्यों तीन फैक्टर लिखे ये भी बता रहा हूँ। इसको फिलअप करना है कि कितने से गुना करें, तो टू एक्स स्क्वायर से गुना कर लेंगे तो हो जाएगा। तो ऊपर वाला लाइन लिखते हैं, ठीक है सर, समझना अच्छी तरीके से। तो two x cube minus two x square, क्या ज़्यादा आ गया, ज़्यादा एक एक्स स्क्वायर आ गया, तो एक्स प्लस एक्स कर लेते हैं तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा plus x square minus x आ जाएगा। तो सर क्या क्या काम क्या घाटती है टू एक्स में से, घाटा कितना है सर, एक्स है, तो माइनस वन कर लेते हैं, तो minus x plus one equals to zero, तो ख़त्म कहानी। तो यहाँ से कितना फैक्टर है, एक्स माइनस वन, इसके अंदर क्या आ जा रहा है, two x square plus x minus one बराबर जीरो, ये दोनों फैक्टर आ जा रहा है, ठीक है। तो पहली बात तो ये दो फैक्टर है, उसके बाद क्या हो जाएगा, एक्स एक्स माइनस वन एक फैक्टर, और इन दोनों के निकालते हैं sir two x square, two x square plus two x plus two x minus x minus one कर लेंगे तो दो फैक्टर आ जाएगा। तो यहाँ से कितना आ रहा है, two x into x plus one और माइनस वन कॉमन ले लेंगे तो क्या आ जाएगा, एक्स प्लस वन। तो यहाँ से आ रहा है एक्स प्लस वन एक और एक टू एक्स प्लस वन एक, टू एक्स माइनस वन एक फैक्टर, पहले से ही एक्स माइनस वन एक फैक्टर था, तीनों फैक्टर का गुणन क्या आ जा रहा है, जीरो आ जा रहा है। Then find the value of, तो एक्स का वैल्यू क्या है, एक वन है, तो वन मतलब ए बराबर वन, तो एक्स का वैल्यू कौन सा है, माइनस वन है क्या, तो बी बराबर क्या हो जाएगा sir, minus one, and C बराबर क्या हो जाएगा सर, वन अपॉन टू। इस फैक्टर से हम लोग सी को निकाल लिया, ठीक है सर। तीनों का वैल्यू दिया हुआ है with the three roots are respectively, ये तीनों रूट है, ठीक है। हम एक काम कर सकते थे कि ए का वैल्यू एक पकड़े, बी का वैल्यू एक पकड़े, सी का वैल्यू एक पकड़े, कुछ भी पकड़े कोई दिक्कत नहीं हो जाएगा। चलिए देख लेते हैं, ए बी का वैल्यू कितना आ जा रहा है, माइनस वन, बी सी का वैल्यू कितना आ जा रहा है, माइनस हाफ, सी ए का वैल्यू कितना आ जा रहा है, प्लस हाफ, तो प्लस हाफ माइनस हाफ हट गया, तो minus one is the correct answer, option number one, ठीक है सर। ये वैनिशिंग मेथड अगर आपको समझ में आया तो आप नीचे ज़रूर बताना, अगर नहीं समझ में आया तो फिर भी बताना, मैं कोशिश करूंगा आपको दूसरा किसी तरीके से आपको समझाने का, ठीक है सर। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। The pie chart given below shows the number of units of tire manufactured in the different companies in India. If the total number of tires manufactured by the different companies in 2007 was one lakh eighty thousand, सही बोले ना, हाँ sir. Then what was the number of the tires manufactured by the company D? तो डी के द्वारा कितना, पंद्रह प्रतिशत, तो एक लाख अस्सी हजार इंटू पंद्रह अपन सौ, तो सौ का हट गया, जीरो जीरो हट गया, तो पंद्रह से गुना करता है कितना होता है सर, पंद्रह और अठारह, सर हमें गुना नहीं पता अठारह का टेबल, एक काम करो पंद्रह अठारह बीस यहाँ तक तीस तक के टेबल याद कर लेना, लेकिन सर हमें गुना भी नहीं करना है, ऐसे कैसे, क्या टू एन टी माइनस टू लिख सकते हैं पंद्रह को, अठारह को, हाँ सर, तो पंद्रह इंटू ये गुना करेंगे तो पंद्रह दूना तीन सौ, तो तीन सौ माइनस तीस तो कितना हो रहा है सर दो सौ सत्तर, तो two seven twenty seven thousand is the correct answer, option number two. Okay sir, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। Samu needs 40% to pass an exam. If he fails by 10 marks even after getting 190 marks, then what was the he total marks, what was the होगा ये the total marks of the exam, ठीक है सर। अब देखो 190 मार्क्स पाने के बावजूद 10 मार्क्स से फेल किया, तो पास मार्क्स कितना, 190 प्लस 10 मतलब 200, तो ये 40% के बराबर है, हाँ सर 40% बराबर 200, तो 100% होता है एग्जाम का टोटल मार्क्स, तो 100% आ जाएगा डिवाइडेड बाई 40 इंटू 100, तो कितना हो रहा है चार पाँच बीस, तो पाँच सौ, पाँच सौ मार्क्स का टोटल एग्जाम था। Option number three is the correct answer. Okay sir, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। You are driving a vehicle from point A to point B at a speed of 45 kilometer per hour. Your friend is driving from point B to point A at a rate of 53 kilometer per hour. If the distance between the two points is 1029 kilometer and the both of you starts at the same time, then after how many hours will you and your friend cross each other? अब देखो सर, ये सबसे आसान क्वेश्चन था, खाली लंबा क्वेश्चन ही दिया हुआ है, 1029 टोटल किलोमीटर। अब यहाँ से आप जा रहे हो 45 किलोमीटर पर आवर के औसत से, आपके दोस्त आ रहा है तिरपन किलोमीटर पर औसत के तिरपन किलोमीटर पर आवर के औसत से। छोटे बचपन का दोस्त है इसीलिए जल्दी जल्दी आ रहा है ताकि आपसे मीट भेंट कर सके। तो आके मिलेंगे, दोनों का रिलेटिव वेलोसिटी क्या, क्योंकि ये अपोजिट डायरेक्शन है, according to the law of motion यहाँ पे क्या हो जाएगा sir, sir total relative velocity, relative velocity या फिर रिलेटिव स्पीड बराबर कितना हो जाएगा, दोनों को सम हो जाएगा। तो 45 प्लस 53 मतलब पाँच चार नौ आठ, ninety eight kilometre per hour. अब ये 1029, 1029 किलोमीटर क्रॉस करेगा 98 किलोमीटर पर आवर के औसत से कितना घंटे में सर, 1029 डिवाइडेड बाई 98। तो सर देख लेते हैं सर, इधर हो रहा है कितना, इधर नौ दस ग्यारह एकम बारह, इधर हो रहा है आठ आठ सोलह एकम सत्रह, नहीं कट रहा है तो 98 से 1029 कर लेते हैं, तो 98 वन ज़ार नाइन्टी एट, आठ चार बारह, ठीक है, 49 आ रहा है, तो जीरो दशमलव जीरो, तो 5 से हो जाएगा सर 490, तो 10.5 option number 2 is the correct answer. 10.5 घंटे के बाद आप और आपके दोस्त का वेट होगा कहाँ पे, बीच में किसी ना किसी डिस्टेंस पे। अगर ये क्वेश्चन को टफ करना था तो कितना दूरी पे आप मीट करोगे वो क्वेश्चन मांग लेता, आपके तरफ से डिस्टेंस या फिर आपके दोस्त के तरफ से डिस्टेंस मांग लेता। ठीक है सर, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। If 3 is added to the both numerator and denominator of a fraction, then the value of value obtained is 10 upon 11. If 4 is subtracted from both, then the value becomes 3 upon 4. Find the value of the fraction. अब सर एक काम करते हैं ना कि थोड़ा सा ना, थोड़ा सा इधर उधर करके ऑप्शन से टेस्ट करके हम लोग आंसर कर ले सकते, कर ले सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये आसानी से ही हो जाएगा। अगर आप फ्रैक्शन को, अगर आप फ्रैक्शन को नॉर्मल प्रोसीड्योर में निकालोगे तो थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगेगा। कैसे ज़्यादा टाइम देख लेते हैं। तो एक्स अपन वाई था फ्रैक्शन, 3 ऐड करने से बोथ न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर पे तो दस अपन इलेवन मिलता है, और 4 सब्सट्रैक्ट करने पे चार एक्स माइनस फोर और वाई माइनस फोर करने से तीन अपन चार मिलता है। सर एक चीज़ सोचो ना कि सर ये 4 माइनस कर रहे हो मतलब तीन अपन चार नहीं हो सकता। कैसे नहीं हो सकता? क्योंकि 4 कैसे माइनस करोगे, नीचे से 0 हो जाएगा। तीन अपन पाँच ये भी नहीं हो सकता, ऊपर का 0 हो जाएगा, माइनस में आ जाएगा। छः अपन थर्टीन ये हो सकता है, सात अपन आठ ये हो सकता है। तो चेक कर लो ऑप्शन से, खत्म कहानी। देखो छः अपन तेरह से चार माइनस करो तो कितना हो जा रहा है 4, इधर कितना हो रहा है छः अपन दो हो रहा है, नीचे कितना हो रहा है सर नौ चार तेरह, तो दो अपन नौ आ रहा है, नहीं आ रहा है। सात अपन आठ से चार माइनस कर दो कितना हो रहा है सर तीन अपन चार, खत्म कहानी हो गया सर। सात अपन आठ से तीन जोड़ो, सात तीन दस, आठ तीन ग्यारह, दस अपन ग्यारह, खत्म कहानी। या तो आप नॉर्मली इस इक्वेशन को सॉल्व करते जाओ। कैसे, eleven x plus thirty three up equals to ten y plus thirty, ठीक है, तो eleven x minus ten y equals to minus three, और इधर से क्या मिल जाएगा सर फोर एक्स माइनस चार चार सोलह equals to three y minus चार तीन बारह, ठीक है, तो यहाँ से आ जा रहा है क्या four x minus three y equals to चार।
ठीक है, तो यहाँ से कितना हो जाएगा सर, इसको एक काम करता है चार से इसको गुना करता है, ग्यारह से इसको गुना करता है, तो ग्यारह चार चौवालीस एक्स प्लस माइनस चालीस वाई इक्वल्स टू माइनस बारह, इधर आ रहा है forty four x minus thirty three y equals to forty four. इन दोनों के बीच में निकालते हैं क्या हो जाएगा सर, इन दोनों के बीच से y निकलेगा तो कितना हो रहा है sir, seven y minus seven y equals to इधर हो रहा है चार दो छः फिफ्टी सिक्स, सात आठ छप्पन, तो y का वैल्यू कितना आ रहा है आठ। Y का वैल्यू अगर आठ आ रहा है, x का वैल्यू कैसे निकालोगे, इस इक्वेशन से निकाल लो, तो फोर एक्स बराबर फोर प्लस आठ तीन चौबीस, चौबीस चार अट्ठाईस, तो x बराबर कितना हो रहा है चार सात अट्ठाईस, तो सात अपन आठ आपका फ्रैक्शन मिल गया। क्या ये प्रोसीड्योर इतना कैलकुलेशन से ज़्यादा हम लोग जो ऑप्शन बेस्ड टेस्ट, टेस्ट से जा रहे थे, क्या वो आसान था? अगर हाँ तो ऑप्शन बेस्ड टेस्ट एक बार ट्राई करना, आपको लॉजिक लगाना कि तीन अपन चार क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि आपको चार माइनस करना है, तीन अपन पाँच क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि आपको चार माइनस करना है, उसके बाद भी पॉजिटिव आ रहा है मतलब बड़ा होगा उससे, चार से बड़ा होगा दोनों ही नंबर, चार से बड़ा वाला नंबर कौन सा है, छः अपन तेरह, सात अपन आठ, इन दोनों केस में हम लोग चेक करेंगे, ऑप्शन मिल गया सात बराबर सात बटा आठ, तो यही आंसर हो जाएगा, option number four is the correct answer. Okay sir, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। In a garden of forty two trees, बयालीस ट्री का गार्डन है, three seventh number of trees are of neem and the rest is of mangoes, what is the number of mango trees? अब तीन बटा सात, तीन बटा सात trees are the neem and the rest are mangoes, तो मैंगो ट्री का नंबर कितना हो जाएगा one minus three upon seven, मतलब कितना चार अपन सात, चार अपन सात आपको कितना सर बयालीस, तो सात चौके बयालीस, तो छः चौके चौबीस, चौबीस ट्री क्या हो जाएगा सर मैंगो ट्री का ऑप्शन नंबर फोर। ये बहुत ही आसान सा सवाल था, लेकिन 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 ये ऐसा क्वेश्चन क्यों देता है, क्योंकि आप इससे एक दो ऐसा क्वेश्चन करके आपको लगेगा आ क्वेश्चन तो बहुत आसान है, नॉर्मली हम लोग स्लो हो जाते हैं। ये क्वेश्चंस आपको स्लो करने के लिए दिया हुआ रहता है, लेकिन ध्यान रखना आपको स्पीड इसमें इंक्रीज करना है, जितना जल्दी हो सके आप कैलकुलेशन करो और फटाक से नेक्स्ट क्वेश्चन में चल जाओ। ठीक है, हमें क्या करना है सर, पच्चीस आउट ऑफ पच्चीस स्कोर करना है। ठीक है सर, चलो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। If 551 divided by 29 बराबर 19 दिया हुआ है, then what is the value of 5.51 divided by point zero point zero zero one nine. अब देखो सर एक काम करते हैं, 551 अपॉन 19 ही लिख लेते हैं, लेकिन पॉइंट हटाने के लिए ऊपर का पॉइंट हटा रहा है, मतलब कितना नीचे कितना पॉइंट जीरो कितना हो जाएगा सर, सौ हो जाएगा, ऊपर कितना जीरो होगा एक दो तीन चार, तो जीरो जीरो कट दिए, तो इसका वैल्यू क्या दिया हुआ है उन्नीस, उन्नीस इंटू वन जीरो जीरो, तो कितना हो रहा है सर, सर उन्नीस सौ हो जाएगा। यहाँ पे उनतीस, अच्छा सर उन्नीस से डिवाइड किया, ये देखो ट्रिकी क्वेश्चन दे दिया, आप यहाँ पे उन्नीस ढूंढते रह जाते। और देखो सर 551 अपॉन 29 बराबर 19 दिया हुआ है, तो 551 अपॉन 19 इक्वल्स टू 29 होगा। ठीक है सर, ये हम यहीं पे हम ढूंढते रह गए, तो आप भी एग्जाम हॉल में ढूंढते रह जाओगे अगर सही से नहीं पढ़ोगे तो। ठीक है, तो इतना इसका वैल्यू कितना आ रहा है सर 29, तो 2900 is the correct answer option number 4। ठीक है सर, ध्यान से कर लेना एक बार। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। The graph below shows the number of personal computers sold by XYZ company in the last 10 years. ठीक है, XYZ के तो ये, ये ग्राफ एक्स, एक्स ग्राफ क्या शो कर रहा है, लैक्स यूनिट, इतना लैक्स यूनिट बेचा गया है कितने साल में, ये साल शो रिप्रेजेंट कर रहा है। How many personal computer were sold by the company 2011, तो 2011 के दौरान कितना कंप्यूटर पर्सनल बेचा गया, तो ये इसका लाइन कहाँ से मीट हो रहा है सर 60 पे, तो 60 is the correct answer option number 3 sir. ठीक है सर, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। हम लोग पाइप एंड सिस्टम का इतना सारा क्वेश्चन कर चुके हैं, आशा करते हैं ये क्वेश्चन आपको कुछ नहीं लगेगा, मजाक मजाक में आप लोग निकाल दोगे। कैसे, two pipes A and B can fill a tank respectively in X minutes and 6 minutes. If both pipes are working together it takes 1.5 minutes to fill the tank. Find the value of x. Sir हमें क्या मालूम है, एक्स एंड 6 अगर दिया हुआ है, दोनों ने मिलकर एक साथ काम करेगा तो कितना टाइम लगेगा, x and x into six upon x plus six बराबर कितना दिया है सर 1.5। तो 1.5 का मतलब होता है सर 3/2, तो 2 से गुना करो तो कितना हो रहा है छः, तीन से गुना कर काटेंगे तो तीन दो छः, दो दो चार, एक्स बराबर कितना हो रहा है सर एक्स प्लस सिक्स, तो यहाँ से कितना आ रहा है sir three x upon equals to two, sorry six आ रहा है, तो एक्स इक्वल्स टू कितना आ रहा है सर 2 आ रहा है। तो what is the value of x, 2 minutes, option number 1। ठीक है सर, जितना जल्दी आप कैलकुलेशन कर लोगे उतना आपके लिए आसानी हो जाएगा। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। There is a difference of rupees 50 when a keyboard is sold at 15% and 20% loss. What is the cost price of the keyboard? अब देखो सर 15% एंड 25% का लॉस मतलब क्या दिया हुआ है सर, हम लोग सोच लेता है कि दोनों का गैप ही ऐसे ही सोच लेते हैं नॉर्मली, दोनों के गैप कितना हो रहा है सर 10%, 10% का वैल्यू कितना सर पा-, 50, तो 100% का वैल्यू कितना हो जाएगा 500। Option number 2 is the correct answer. ये लॉस दे के आपको धुंधला करने की कोशिश कर रहा था, उतना जल्दी धुंधला मत हो जाना, क्वेश्चन देखना, पढ़ना, समझदारी से क्वेश्चन कर लेना। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। In the given parallelogram A B C D find the value of angle A B C in degree. हमें सर क्या दिया हुआ है सर, ए ये एंगल, ये एंगल क्या दिया हुआ है नाइन एक्स प्लस फाइव, ये एंगल क्या दिया हुआ है सर सिक्सटीन एक्स दिया हुआ है। ठीक है सर, ये एंगल दिया हुआ है, इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन नहीं दिया हुआ है, समझ लेना बात। अब देखो सर ये एंगल और ये एंगल का वैल्यू क्या होता है सर सेम हो जाता है, तो ये नाइन एक्स प्लस फाइव होगा। हमें क्या निकालना है सर ए बी सी का वैल्यू, ए बी सी का वैल्यू, ये वाला एंगल का वैल्यू निकालना है। ठीक है सर, हम लोग निकालेंगे, बहुत ही आसानी से, आसान सा सवाल है। देखो nine x plus five and सोलह एक्स का वैल्यू कितना आ रहा है sir, nine x plus five plus सोलह एक्स बराबर कितना हो जाएगा सर 180 डिग्री। ठीक है, तो यहाँ से कितना आ रहा है सर एक्स का वैल्यू, सर एक्स का सोलह नौ पच्चीस और इधर आ रहा है वन सेवेंटी फाइव, तो 25 कितने में 175 होता है, 25 सात में 175 होता है, तो 7 मिल गया।
अब एबीसी का वैल्यू क्या हो जाएगा सर, ये दोनों एंगल क्या हो जाता है, ऑपोजिट एंगल, तो नाइन एक्स प्लस फाइव को ही निकालना था। नाइन एक्स प्लस फाइव कितना, नौ सात तिरसठ प्लस पाँच कितना हो रहा है, sixty eight is the correct answer. क्या आपको दिक्कत हुआ? कोई नहीं, दिक्कत नहीं होगा, ये क्वेश्चन बहुत ही आसान सा है। Option number two is the correct answer. चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। In a fort there is food material for 1200 army men 28 days. 4 days later, some army men leave the fort. As a result, the available food material lasts for 32 days. How many army men left the fort? अब देखो 1200 जन का, 1200 जन का कितना 28 दिन, 4 दिन छोड़ के चल गया। 4 दिन के बाद कितना खाना बचा हुआ है सर, 1200 इंटू 24 दिन के लिए खाना बचा हुआ है। तो ये बराबर कितना है सर, 32 दिन का खाना कितना जने के लिए, एक जने के लिए हम लोग कर लेते हैं, तो आठ तीन चौबीस, आठ चौके बत्तीस, तो चार से चार तिया बारह, तीन सौ, तीन तिया नौ सौ, तो नौ सौ जन के लिए खाना बचा हुआ है। कितना जन था, 1200 जन था, अभी कितना है सर, 900 है। कितना गैप है सर, 300 जन। और छोड़ के कौन चल गया सर, वही तो 300 जन। देखो option number two is the correct answer. Okay sir, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। अब असली क्वेश्चन आया, मैंने सैंपल स्पेस ऑफ 3 कॉइन्स आपको पढ़वा, पढ़ा दिया था, अब फिर से एक बार रिवीजन कर देता हूँ, ठीक है। अगर दो कॉइन टॉस कर रहे हो तो आपको कितना सैंपल स्पेस मिलेगा सर, आपको एक कॉइन टॉस करोगे तो हेड और टेल मिलता है, ठीक है, हेड और टेल मिलता है जब एक कॉइन टॉस करते हो। दो कॉइन टॉस कर, टॉस कर रहे हो, coin one coin two, coin one coin two, तो क्या करना होता है sir, head head tail tail, head tail head tail, ठीक है, हेड टेल हेड टेल, ये होता है सैंपल स्पेस। ये हेड हेड मिलेगा, एक सैंपल स्पेस, दो सैंपल स्पेस, तीन सैंपल स्पेस, चार सैंपल स्पेस। तो कितना हो रहा है सर, दो कॉइन के लिए चार हो रहा है, तो टू स्क्वायर लिख सकते हैं। हाँ सर देखते हैं। अब थ्री, थ्री कॉइन टॉस कर रहे हैं, एक दो तीन, तो क्या होता है सर, हमें क्या लिखना पड़ता है सर, चार हेड, एक दो तीन चार, चार टेल, एक दो तीन चार, ठीक है। और इधर कितना हो रहा है सर, दो हेड दो टेल, दो हेड दो टेल, दो हेड दो टेल, दो हेड दो टेल, ठीक है। अब कितना हो जाएगा sir, head tail head tail head tail head tail, ठीक है सर, इतना हो जा रहा है। तो ये कितना है सर, एक सैंपल स्पेस, एक सैंपल स्पेस, दूसरा, तीसरा, चौथा, पंद्रह, पांचवा, छठा, सातवां, आठ, आठ आपको सैंपल स्पेस मिल जा रहा है, ठीक है। Total number of sample space कितना हो रहा है, आठ। तो तीन कॉइन के लिए टू क्यूब होता है, आठ मिल गया। अब जब चार कॉइन के लिए करोगे तो टू टू the power four, आठ दूना सोलह हो जाएगा। जब चार कॉइन के लिए सैंपल स्पेस कलेक्ट करोगे तो कैसे हो जाएगा सर, एक दो तीन चार, चार कॉइन के लिए कितना हो जाएगा सर, सर सोलह हो रहा है, मतलब आठ हेड, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ऐसा हेड, और आठ टेल लिखोगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। इसके बाद क्या लिखोगे सर, चार हेड चार टेल, इसके बाद दो हेड दो टेल, एक, इसके बाद एक हेड एक टेल, ऐसा करते करते आप कैलकुलेट करोगे, ठीक है। तो टोटल सैंपल स्पेस क्या होता है सर, फॉर्मेट ऑफ, यहाँ पे क्या फार्मूला अप्लाई होता है sir, two to the power N वाला फार्मूला। तो क्या हो जाएगा सर, ऑप्शन नंबर कौन सा, option number two is the correct answer, ठीक है सर। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है।
What is the HCF of 16, 72 and 28? देखो सबसे बड़ा नंबर चार है, चार से देख लेते हैं, चार चौके सोलह, चार एकम चार, चार आठ बत्तीस, चार अठारह बहत्तर और चार सत्तर अट्ठाईस हो जा रहा सर, चार से डिवाइड, तो एचसीएफ क्या हो जाएगा सर, चार हो जाएगा। Option number two is the correct answer. Okay sir, आज यहीं तक रखते हैं। Thank you, bye bye, stay tuned for the next class.